हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा था, हम लोग बहुत जल्द अपनी क्लासेस को रिज्यूम करेंगे। तो आज जो हम टॉपिक करने जा रहे हैं वो है नंबर सिस्टम, इसका पार्ट वन। आज हम लोग बेसिक इंट्रोडक्शन को करेंगे। यहाँ पे होल नंबर्स क्या होता है, डेसिमल क्या होता है, Fraction क्या होती है, और साथ ही साथ आज हम लोग एक कंसेप्ट सीखेंगे यूनिट डिजिट को फाइंड करने का। तो जो लोग ये चैनल पे पहली बार हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। या आप लोगों का जो पर्टिकुलर टॉपिक है ये आपको Jkssb के एग्जाम्स में दिखेगा, एसएससी जीडी का जो आपका एग्जाम होने वाला है उसमें आप लोगों को ये टॉपिक के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, ये टॉपिक बहुत वास्ट है, इसमें बहुत सारी चीजें पूछी जा सकती हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपके साथ एक बार ही बात कर लूं, जो एसएससी जीडी के बच्चे हैं जो हमारे साथ तैयारी कर रहे हैं, आपको बता दूं आपके जो टेस्ट हैं ये बहुत जल्द हमारे ऐप पे शुरू हो जाएंगे। आप लोग चाहते हैं तो इसको ले सकते हैं, ट्रिपल एस ऐप को डाउनलोड करके। अब हम एक बार बात करते हैं सिलेबस के ऊपर। सिलेबस में आपका सबसे पहला जो कंपोनेंट है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का, वहां पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है whole number, decimal, fractions and relationship between numbers. अब यहां तक मैं आपको बताऊं, इन तीन चीजों में इतनी ज्यादा चीजें नहीं है जो आप लोगों को समझनी है, लेकिन ये जो यहाँ पे इतना सी चीज लिखी है ना, रिलेशनशिप बिटवीन नंबर्स, इसमें बहुत सारी चीजें आ जाती हैं जिसको आप लोगों को करना पड़ेगा। अब रिलेशनशिप बिटवीन नंबर्स किस तरीके का हो सकता है, उनके बीच में रिलेशन नंबर, अब मान लीजिए एचसीएफ एलसीएम क्या हो सकता है, आपको यूनिट डिजिट पूछी जा सकती है, आपको फ्रैक्शंस की फॉर्म में पूछा जा सकता है, आपको सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो आज हम लोग इसको पूरा डिटेल में करेंगे। आ, मेरी कोशिश ये रहेगी कि चार से पांच लेक्चर्स में हम लोग ये पूरा टॉपिक खत्म कर दें, क्योंकि एक क्वेश्चन यहां से बनेगा, क्या बनेगा वो किसी को नहीं पता, लेकिन हम तैयारी उस लेवल पे करेंगे ताकि हम लोग उसको सॉल्व कर दें, एग्जामिनर जहां मर्जी से क्वेश्चन पूछे। और ये जो दो सेक्शंस है ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके हर एक एग्जाम के लिए और आने वाले एग्जाम्स के लिए भी। और अगर आप लोग चाहते हैं आप लोगों को एक सिस्टमेटिक वे में हर एक चीज मिल जाए तो आपको बता दूं आपको वीएलडब्ल्यू पंचायत सेक्रेटरी का कोर्स मिल जाएगा हमारी ऐप के ऊपर, आप वहां से ले सकते हैं। और बहुत जल्द अब आपको हर एक टॉपिक के एंड के बाद वहां पे टॉपिक टेस्ट भी मिल जाएगा, जिसको आप लोग उसी ऐप में अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को बिना ज्यादा टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले हम लोगों को कुछ चीजों को समझना पड़ेगा, चीजों को समझेंगे तो चीजें और अच्छे से क्लियर होगी। जैसे कि टॉपिक का नाम है होल नंबर्स। अब ये चीज मैं मानता हूं कि आप लोगों ने पढ़ी होगी बचपन में भी। होल नंबर्स क्या होते हैं? देखो होल नंबर्स की अगर मैं बात करूं, होल नंबर्स आप लोगों ने देखे होंगे, आप लोगों ने सुने होंगे। होल नंबर्स आपके शुरू होते हैं zero, one, two, three and so on. अब अगर हम बात करें नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं, ये बहुत बेसिक है, ये बिल्कुल जीरो लेवल है, नाइन्थ क्लास की एनसीईआरटी में पहली चीजें मेंशन है, तो हम लोग वहां से इसको कर रहे हैं। आहिस्ता आहिस्ता लेक्चर का लेवल बढ़ाएंगे, आप लोगों को चीजें समझाएंगे। अब नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं? नेचुरल नंबर्स होते हैं one, two, three and so on. अब पेपर में अगर मान लीजिए क्वेश्चन पूछा जाएगा, और ये इनफैक्ट एक बार पूछा भी गया है कि कौन सा नंबर ऐसा है जो इसमें नेचुरल नंबर नहीं है, तो ये चीज बहुत बेसिक है, बट इन पे क्वेश्चंस बने हैं तो एक हम लोग बेसिक इंट्रोडक्शन में इसको डिस्कस करेंगे। नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं? नेचुरल नंबर्स होते हैं आपके one, two, three एंड सो ऑन। लेकिन आप लोगों ने कभी देखा होगा जो minus one, minus two, minus three भी आप लोग देखते हैं, जीरो, वन, टू, थ्री, इनको क्या कहा जाता है? तो देखो ये होते हैं आपके इंटीजर्स। इंटीजर्स में आपके नेचुरल नंबर्स आ जाते हैं, होल नंबर दोनों आ जाते हैं, लेकिन इनके अलावा दो नंबर्स और होते हैं जिसका पहला नाम क्या होता है, रैशनल नंबर्स। अब रैशनल नंबर्स की अगर मैं बात करूं तो रैशनल नंबर्स क्या होते हैं, इस पे भी एक क्वेश्चन बनता है, बहुत फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है, हम लोग थोड़ा डिटेल में बात करेंगे। अब बात करते हैं रैशनल नंबर्स के ऊपर। देखो जो कोई भी नंबर अगर किस फॉर्म में है, p बाय क्यू की फॉर्म में है, तो ये क्या होता है, ये होता है रैशनल नंबर। लेकिन इसके लिए दो कंडीशंस हैं। अब पहली चीज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, एक Fraction है, ठीक है, इसमें दो कंडीशंस रहती हैं। पहली कंडीशन आपकी क्या कहती है, पहली कंडीशन हमेशा ये कहती है कि जो P और Q है ये हमेशा क्या होने चाहिए, ये होने चाहिए इंटीजर्स। मान लीजिए seven by four, three by six, one by eight, या फिर आप लोग कुछ भी इसको कर सकते हैं, ये सब क्या होने चाहिए, ये होने चाहिए इंटीजर्स। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन क्या कहती है, जो आपका Q है वो जीरो नहीं होना चाहिए। कोई भी अगर ऐसा नंबर है, अब मान लीजिए आप लोगों से मैं क्वेश्चन पूछता हूं, कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा, जो फोर है क्या ये रैशनल नंबर है या इरेशनल नंबर है? देखो ये रैशनल नंबर है क्योंकि फोर अपॉन वन हम इसको लिख सकते हैं, तो ये भी p बाई क्यू की फॉर्म में ही है और ये क्या है, ये एक रैशनल नंबर है। पेपर में ये बहुत जीरो लेवल अगर मैं बात करूं ना, जीरो लेवल अगर पेपर का हुआ तो ये क्वेश्चन डायरेक्ट इस फॉर्म में पूछे जाते हैं। लेवल इसका बहुत अच्छे तरीके से बढ़ सकता है, वो स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे, बट बेसिक क्लियर होना बहुत जरूरी है। अब ये पहली चीज है, आप लोगों को आई होप यहाँ पे क्लियर हो चुका होगा कि रैशनल नंबर्स क्या होते हैं। रैशनल नंबर्स क्या होते हैं, जो किस फॉर्म में होते हैं, जो p बाई क्यू की फॉर्म में होते हैं, यानी कि Fraction की फॉर्म में होते हैं p और q। लेकिन पहली कंडीशन क्या है कि ये दोनों क्या होने चाहिए, ये आपके इंटीजर्स होने चाहिए, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन क्या है कि जो आपका q है यानी कि जो डिनोमिनेटर है वो जीरो नहीं होना चाहिए। अब ये तो थी बात रैशनल नंबर्स की। अब साथ ही साथ एक नंबर आते हैं जिसको हम लोग कहते हैं इरेशनल नंबर्स। अब आप लोगों से मैं एक क्वेश्चन पूछता हूं। अब हम लोग पढ़ते आते हैं बचपन से लेकर अभी तक पाई। अब आप में से कितने बच्चे ऐसे हैं जो ये कहेंगे कि पाई रैशनल नंबर है या इरेशनल नंबर है? बचपन से लेके आप लोगों ने बहुत जगहों पे, अभी हम लोगों ने इससे पहले क्यूब, क्यूबॉइड, हर एक चीजें जब सॉल्व करी थी उसमें हम लोग क्या कर देते हैं, पाई की वैल्यू ले लेते हैं ट्वेंटी टू बाई सेवन, ठीक है। अब आप लोग दिमाग में सोचोगे यार पाई ठीक है पी बाई क्यू की फॉर्म में है तो ये तो रैशनल नंबर होना चाहिए। लेकिन आपको बता दूं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इस पूरे टॉपिक को डिस्कस करने का, ये रैशनल नंबर होल नंबर को डिस्कस करने का क्या है कि जो आपकी पाई है ये क्या है, ये आपका इरेशनल नंबर है। सबसे पहला पॉइंट, इरेशनल नंबर होते क्या है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, फिलहाल इस चीज को दिमाग में रख लेना, ये डायरेक्ट पूछे जाते हैं पेपर में।
आपको पूछा जाएगा कि पाई क्या है, whole number, natural number, rational number, irrational number. अगर आप लोगों ने ये चीज को नहीं पढ़ा होगा, आप लोगों ने इतना पढ़ा है कि पी बाई क्यू की फॉर्म में तो ये बन जाती है, तो ये हमारी इरेशनल, रैशनल होगी, तो ये गलत है। आपकी जो पाई है ये इरेशनल नंबर है, पाई की जो वैल्यू है वो डिफाइंड नहीं है। अब इरेशनल नंबर होते क्या है, सबसे पहली चीज देखो, अगर कोई भी मैं आपको एग्जांपल की फॉर्म में बताऊं, आ, अगर मान लीजिए कोई क्वेश्चन, अगर कोई चीज रूट में है, जैसे root five, root seven, root eight, ये जितने भी हैं ये सब आपके क्या आ जाते हैं, ये सब आपके आ जाते हैं इरेशनल नंबर, पहला पॉइंट, ठीक है। इसके अलावा दूसरा पॉइंट आता है यहाँ पे, जैसे मान लीजिए आपका कोई है जिस तरीके से zero point zero one, zero zero one, zero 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 one, कोई एक फिक्स्ड पैटर्न नहीं है यहाँ पे। जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये भी आपके किस फॉर्म में आ जाते हैं, ये भी आपके आ जाते हैं इरेशनल नंबर्स में, ठीक है। अब इसके अलावा इसकी एक कंडीशन क्या है, जैसे मैंने आपको क्या बताया अभी स्क्वायर रूट्स के बारे में, कंडीशन इसकी सिर्फ एक है, जो आपके स्क्वायर रूट्स होते हैं, यानी कि जो रूट्स आप लोग यहाँ पे यूज करते हैं वो कंप्लीट रूट नहीं होना चाहिए, ठीक है। इट शुड नॉट बी क्या, कंप्लीट रूट। अब कंप्लीट रूट किस तरीके से होता है, जैसे अंडर रूट नाइन है, अंडर रूट नाइन आप लोगों को पता है किसका स्क्वायर है, नाइन, थ्री का है, तो इसको हम लोग थ्री लिख सकते हैं। ये आपका क्या आ जाएगा, अंडर रूट नाइन आपका क्या हो जाता है, ये रैशनल नंबर में आएगा, ठीक है। ये चीज याद रखना, कंप्लीट रूट नहीं होना चाहिए, क्योंकि अंडर रूट नाइन की वैल्यू क्या है, थ्री, वही root five, root seven, root two, root three, ये सब आपके किस में आ जाते हैं, इरेशनल नंबर्स में, ठीक है। अभी तक यहां तक क्लियर है, जिसको भी मैंने जो चीजें पढ़ाई हैं एक बार मैं आपको वापस से बता देता हूं ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाएं। सबसे पहला पॉइंट हम लोगों ने क्या पढ़ा यहाँ पे, सबसे पहली चीज होल नंबर्स क्या होते हैं, होल नंबर्स हमारे आते हैं zero plus natural numbers. Clear है यहां तक? होल नंबर्स में आके जाता है आपका जीरो प्लस नेचुरल नंबर्स। वही नेचुरल नंबर्स की अगर मैं बात करूं, नेचुरल नंबर्स में आपके आ जाते हैं one two three four five and so on, ठीक है। ये चीज याद रखना। इंटीजर्स में आपके दो तरीके के होते हैं, पॉजिटिव भी होते हैं, नेगेटिव भी होते हैं। नेगेटिव आप लोगों ने बेसिक है ये, मैं उम्मीद करता हूं आप लोगों को एक आइडिया होगा। इसके अलावा रैशनल नंबर्स पे हम लोगों ने बात करी किस फॉर्म में होते हैं, पी बाई क्यू की फॉर्म में होते हैं। पी और क्यू जो है वो आपके इंटीजर्स होने चाहिए, और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, जो आपका क्यू है वो जीरो नहीं होना चाहिए। इरेशनल की बात करी, इरेशनल नंबर में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज जो बहुत बार पेपर में पूछी गई है वो है पाई। आप लोगों को बस दिमाग में रखना है पाई इरेशनल क्यों है, इसको अगर आपको मैं पूरा पढ़ाने के लिए ऊपर आया तो इस पर आधा एक लेक्चर पूरा चले जाएगा। बस आपको दिमाग में ये रखना है कि पाई आपकी इरेशनल नंबर है। दिमाग में ये मत रखना कि पाई ट्वेंटी टू बाई सेवन लेते हैं, ये हम लोग अज्यूम करते हैं क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। एग्जैक्ट वैल्यू पाई की आज तक नहीं पता चली, ठीक है। और इसके अलावा हम लोगों ने देखा क्या कि ये कंप्लीट रूट नहीं होना चाहिए, और ये जो है अब जो आपके जैसे रूट फोर और रूट नाइन जैसे यहाँ पे लिखा है रूट ट्वेंटी फाइव, ये आपके इरेशनल नंबर्स नहीं है, ठीक है। यहां तक क्लियर है पहली, पहला पॉइंट जो हम लोगों ने अभी तक देखा, यहां तक मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों का बिल्कुल जो कंसेप्ट है वो क्लियर चल रहा होगा। ये बिल्कुल बेसिक है, अभी हम लोगों ने सही चैप्टर शुरू करा नहीं है, बट मैं आपको बस एक ओवरव्यू दे रहा हूं। इसके बाद एक चीज आती है हमारी, ये नाइन्थ क्लास की एनसीईआरटी है, एक चीज हमारी आती है डेसिमल एक्सपेंशन। आप लोगों ने देखा होगा टॉपिक में लिखा है होल नंबर, Decimals, Fraction, और जो सबसे ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है ना जिसपे क्वेश्चन बनते हैं वो आता है रिलेशनशिप बिटवीन नंबर्स। अब पहला पॉइंट आता है डेसिमल एक्सपेंशन होता किस तरीके से। अब डेसिमल एक्सपेंशन मैं आपको अगर यहाँ पे लिख के बता दूं तीन एग्जांपल्स के साथ, टेन बाय सेवन लिख देता हूं, एक मैं लिख देता हूं सेवन बाय एट, एक मैं लिख देता हूं आपको वन बाय सेवन। अब इसको क्या है, डिवाइड करोगे, ये वैल्यू क्या आएगी three point three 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 three, ये चलता जाएगा एंड सो ऑन, ठीक है। इसके बाद अगर मैं सेवन को डिवाइड करूं एट से, मैं यहाँ पे करके दिखा देता हूं आपको, ठीक है। जीरो पॉइंट क्या आएगा यहाँ पे, एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्स यहाँ पे आया सिक्सटी सेवन जा फिफ्टी सिक्स, फोर जीरो यानी कि फाइव। इसकी वैल्यू क्या आई हमारे पास, इसकी वैल्यू आई हमारे पास जीरो पॉइंट एट सेवन फाइव, एक पॉइंट, और इसकी क्या आ गई हमारे पास दूसरा, और वन बाई सेवन की क्या होगी, इसको भी आप लोग डिवाइड कर सकते हैं, zero point one seven three four, क्या है इसका यहाँ पे हमारा आ जाएगा twenty eight two two fourteen six. इसको हम लोग करेंगे आगे सॉल्व, ये गया हमारा सिक्सटी एट जा फिफ्टी सिक्स, फिर वापस फोर जीरो फाइव थर्टी फाइव, फिर आया फाइव फिफ्टी सेवन फोर्टी नाइन, फिर आ गया वन यानी कि टेन, और यहां से वापस से ये क्या होगा, रिपीट होना शुरू हो जाएगा, यानी फिर वन फिर फोर, ठीक है। अब वन पॉइंट, ये आ गए हमारे तीन डेसिमल्स। अब ये बेसिकली है क्या, डेसिमल में तो मैंने आपको लिख के बता दिया, ये तीन डेसिमल्स में आए हैं। अब यहाँ पे तीन दो पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। पहला पॉइंट क्या, एक टर्म याद रखनी है, ये आता नहीं है पेपर में बट आपको पता होना चाहिए, टर्मिनेटिंग। पहला पॉइंट टर्मिनेटिंग क्या होता है। देखो टर्मिनेटिंग क्या होता है, जहां रिमाइंडर जीरो हो जाए, जिसमें हमें कहां पे देखने को मिला, सिंपल लैंग्वेज में लिखेंगे, जहां रिमाइंडर क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, वो क्या होता है, टर्मिनेटिंग। यानी कि ये 0.875 जो है ये क्या है, ये टर्मिनेटिंग है। पहला पॉइंट क्लियर है। इसके अलावा एक वर्ड अब दूसरा आप लोग गेस कर सकते हैं आराम से, नॉन टर्मिनेटिंग क्या होते हैं, जहां पे रिमाइंडर जीरो ना हो, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्लियर है यहाँ पे, जहां पे रिमाइंडर हमारा जीरो ना हो।
अब जीरो पॉइंट कहाँ कहाँ पे नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है और हमारा यहाँ पे भी नहीं है। ये दोनों क्या है हमारे पास 3.3। अब एक और चीज, अब जैसे यहाँ पे रिपीट हो रहा है ना, हम इसको एक और तरीके से लिख सकते हैं, वो क्या है 3.3 के ऊपर ये इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं। वैसे ही इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, 42857 और इस पूरे के ऊपर यहाँ पे हम ये लाइन एक ड्रॉ कर सकते हैं। सिंपल लैंग्वेज में बात करूंगा यहाँ पे। तीसरी वर्ड क्या आता है यहाँ पे, तीसरा टाइप आती है रेकरिंग। अब रेकरिंग क्या होती है, रेकरिंग आपकी आ जाती है जैसे जो रिपीट होना शुरू होता है, जैसे यहाँ पे 0.3, यहाँ पे 0.142857, ये क्या आ जाते हैं आपके रेकरिंग। रेकरिंग पे भी एक, एक अलग तरीके से आता है क्वेश्चन, वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। फिलहाल के लिए अभी के लिए अगर मैं बात करूं, जो हम लोगों ने दूसरी चीज समझी है आज के लेक्चर में, उसको थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। डेसिमल एक्सपेंशन की फॉर्म में अगर पूछा जाए, टेन बाई थ्री आपको अगर मान लो पेपर में दिया है, आपसे पूछा जाएगा ये कौन सा है, टर्मिनेटिंग है, नॉन टर्मिनेटिंग है, रेकरिंग है, क्या है। तो यहाँ पे याद रखना, जब भी कोई भी रिमाइंडर जिसका जीरो आए डिवाइड करने के बाद, वो क्या होता है, टर्मिनेटिंग। जैसे कि यहाँ पे आपका ये है, नॉन टर्मिनेटिंग में आपका रिमाइंडर जीरो नहीं आता, वो रिपीट होता ही रहता है, रेकरिंग में रिपीट होता है। ये तीन पॉइंट याद रखना। अब एक और चीज मैं आपको बता दूं, ये नोट की फॉर्म में लिखा हुआ है, आप इसको रीड कर सकते हैं। थोड़ा एक्सप्लेनेशन मैंने यहाँ पे ज्यादा कर दिया, आप लोग अगर आराम से अपने Notes में पढ़ लेना, लेकिन समझाने का पॉइंट मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। अब तीसरे पॉइंट पे चलते हैं। तीसरा पॉइंट क्या होता है, जब कभी भी, अभी तक जो चीजें पढ़ी हैं ये बिल्कुल बेसिक थ्योरेटिकल पार्ट है, इसमें समझने की देर है क्योंकि ये क्वेश्चंस में आपको थोड़ी सी हेल्प करेगा। तीसरे पॉइंट पे चलते हैं हम लोग। तीसरा पॉइंट क्या होता है, अब ऑपरेशंस कैसे यूज करते हैं। आ, किसी एक रियल नंबर्स की अगर मैं बात करूं, हम कैसे ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं। देखो ये सिंप्लीफिकेशन का ना बहुत ही ज्यादा बेसिक पॉइंट है और मुझे ऐसा लगता है कि हो सकता है आपको पेपर में आ, जो चीजें पूछी जाएंगी वो आपको आ, इसी तरीके के सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं इस टॉपिक में। पहला पॉइंट, इसमें जो नंबर्स हैं इसमें आपको देखने को मिल सकता है। मान लीजिए two root two plus five root three, ये जिन बच्चों को नहीं पता उन लोगों के लिए बिल्कुल इंट्रोडक्शन बेसिक क्लास है, ताकि आप लोगों को क्लियर हो जाए। फिर जब मैं क्वेश्चंस करवाऊंगा आप लोगों को ये सारे सिंप्लीफिकेशन के फ्रैक्शंस के, तो थोड़ा सा आप लोगों को ये बेसिक रूल्स पता चल जाएंगे जिन्होंने नहीं पढ़ा बहुत टाइम से। अब मान लीजिए मुझे इसको ऐड करना है, इसको ऐड करने के बेसिक रूल क्या होता है, बेसिक रूल क्या होता है, जैसे मान लीजिए two root two plus five root three plus root two minus three root three. सबसे पहली चीज क्या होती है, जो ये कॉमन है इनको आप लोग एक साथ लिख लीजिए करें, पेपर में इतना टाइम नहीं होता, फिलहाल अभी है मैं समझा रहा हूं, तो हम लोग इसको लिख सकते हैं।
In root two plus five root three minus three root three. अब इसको आप लोग ऐड कैसे करेंगे? देखो ऐड क्या होगा, ऐड हमेशा ये पार्ट होता है, जिसके आगे कुछ नहीं है वो हम लोग वन मान के चलते हैं। ये आ जाएगा three root two plus five minus three two root three. इसके अलावा इसको हम लोग एडिशन में कुछ भी नहीं कर सकते। क्लियर है यहां तक? मैं आपको थोड़े से दो क्वेश्चंस यहाँ पे दिखा देता हूं ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए। ऐड के फॉर्म में जब हम लोग चीजों को करते हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पे ये क्वेश्चन है हमारा ऐड और सब्ट्रैक्ट में। अब सब्ट्रैक्ट करने से पहले बचपन में पढ़ा, थर्ड फोर्थ क्लास के बच्चे को पढ़ाते हैं, जब भी बाहर माइनस का साइन हो अंदर के साइन चेंज हो जाते हैं, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे, सबसे पहले ओपन करेंगे, three root five four root six हमने लिखा, जो कॉमन है साथ में लिख लो ताकि आसानी हो जाए। जैसे three root five minus three root five क्या हो जाएगा, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, three root two three root two cancel हो जाएगा, ये ऐड होके यहां तक हो जाएगा। आप इसको ऐसा नहीं कर सकते कि एट माइनस थ्री फाइव और सिक्स माइनस थ्री, ऐसा नहीं लिख सकते कि आप लोग फाइव रूट थ्री लिख देंगे, ये गलत हो जाएगा। सिंपल जो पॉइंट समझाने का था, रियल नंबर्स में ऑपरेशन कैसे काम करते हैं, रियल नंबर में ऑपरेशन काम करते हैं। आप लोगों को मान लीजिए जैसे कि root three plus root two, इसको आप लोग ऐड नहीं कर सकते हैं। वहीं अगर मैं बात करूं मल्टीप्लाई की, अगर आपको गिवन हो root three into root two, तब आप इसको कैसे लिख सकते हैं? देखो तब आप इसको लिख सकते हैं एज अ रूट सिक्स। इस केस में ये मल्टीप्लाई हो जाता है। अब जैसे एक एग्जांपल मैं यहाँ पे आपको देता हूं, मान लीजिए आपके सामने है सिक्स रूट फाइव को मल्टीप्लाई करना होगा फोर रूट फाइव से, इसको हम लोग कैसे करेंगे? अब सिक्स इंटू फोर क्या होता है, इसको हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं और साथ में हम इसको लिख सकते हैं root five into root five, या फिर मैं इसको लिख सकता हूं रूट फाइव का होल स्क्वायर। रूट क्या रिप्रेजेंट करता है, रूट की वैल्यू क्या होती है, ये होती है वन बाय टू, यानी कि फाइव की power one by two into two. अब इसको भी मैं आगे आपको यहाँ पे देखो, जिनको नहीं पता ना बिल्कुल बेसिक, उनको समझाने के लिए ये आपका फाइव ही होता है। रूट रूट जो कहते हैं ना कैंसिल हो जाता है, वो इस तरीके से कैंसिल होता है और इसको हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं फाइव ट्वेंटी और ये आ गया वन ट्वेंटी। अगर मल्टीप्लाई का केस हो, और वैसे ही मैंने आपको बताया अगर root three mine into root two given हो यहाँ पे, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, तो हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। और वैसे ही मान लीजिए पेपर में आपको अगर बहुत बेसिक क्वेश्चन पूछा गया, मान लीजिए root three into root four into root six आपको दिया है और आपको बोला गया है कि इसको सॉल्व करें, ये सिंप्लीफिकेशन का बहुत बेसिक रूल है, आगे पेपर में बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे बनते हैं। अब इसको करने का तरीका क्या है, देखो root three into root four into root six अगर हमें करना है, सबसे पहले तो रूट फोर की वैल्यू क्या होती है आप लोगों को पता होनी चाहिए। रूट फोर की वैल्यू होती है टू और रूट सिक्स, अब इसको हम लोग मल्टीप्लाई अगर हम करेंगे तो ये कहां तक किस तरीके से आएगा, root three into root six क्या होता है, रूट एटीन। आपके पेपर में देखने को मिला होगा सिंप्लीफिकेशन की फॉर्म में कि आप इसको लीस्ट वैल्यू तक निकालो, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसको इस तरीके से सॉल्व करते हैं। बहुत बेसिक कंसेप्ट है, इस पे से क्वेश्चन नहीं आते। सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन जब मैं आपको कराऊंगा उसमें आपको सब चीजें, ये ऐड सब्ट्रैक्ट मल्टीप्लाई सब एक साथ देखने को मिलेगा, डिवीजन एक साथ को देखने को मिलेगी। कॉम्प्लिकेटेड कब होता है? कॉम्प्लिकेटेड तब होता है जब आपको यहाँ पे इस तरीके से वैल्यूज दी जाए, ठीक है। ये एसएससी में पूछा जाता है, तो यहाँ पे आपको बता दूं Jkssb में भी पूछा जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आता है डिवीजन के केस में क्या होता है। जैसे मल्टीप्लाई के केस में हम लोगों ने देखा है कि root three into root two क्या हो जाता है, रूट सिक्स। वही root three plus root two क्या रहता है, ये वही रहता है, इसमें कोई चेंजेस नहीं होते हैं। वैसे ही एट रूट फाइव और को अगर कभी रूट टू रूट थ्री से डिवाइड करने के लिए बोला जाए तो इसमें भी ये चीज आपकी सिमिलर तरीके से अप्लाई होती है, ये कंप्लीट रूट में चला जाता है। ये बहुत बेसिक चीजें हैं अभी तक। अब जो हम लोगों ने चीजें को देखा है वो आप एक बार इस समझते हैं। देखो, कभी भी सम और डिफरेंस अगर हम निकालते हैं किसी रैशनल नंबर और इरेशनल नंबर का, अब रैशनल नंबर क्या होते हैं, जैसे मान लो फोर, इरेशनल क्या है, मान लो रूट थ्री, ठीक है। इनका जो प्रोडक्ट होगा, ये जो इनका आंसर आएगा वो हमेशा क्या होगा, इरेशनल, ठीक है। ये कई बार क्या होता है, कई बार स्टेटमेंट की फॉर्म में क्वेश्चन दे दिया जाता है, आपको स्टेटमेंट दे दी जाएगी। अगर बात की जाए प्रोडक्ट की, मान लीजिए फोर इंटू रूट थ्री, इनका जो फाइनल प्रोडक्ट क्या होगा, वो होगा फोर रूट थ्री, जो कि क्या वैल्यू है, अब आपको थोड़ी क्लियर हो रही होगी। जब कभी भी किसी रैशनल नंबर को और इरेशनल नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं या डिवाइड करते हैं, जो उनका फाइनल रिजल्ट आता है वो क्या होता है, वो भी आपका इरेशनल नंबर ही होता है। यानी कि रैशनल प्लस इरेशनल नंबर हमेशा रिजल्ट में इरेशनल नंबर ही देके जाएगा। अब यहां तक क्लियर हुआ क्यों देके जाएगा, मैंने आपको एग्जांपल्स की फॉर्म में बता दिया। जैसे मान लीजिए ये इरेशनल नंबर थे, ठीक है, वहीं अगर मान लो फाइव इंटू रूट फाइव है, तो ये इनका प्रोडक्ट क्या आता है, five root five. Final result क्या आएगा, इरेशनल नंबर होगा। फोर प्लस रूट थ्री, अब आप बोलोगे कि सर इसमें तो फोर तो इरेशनल है, बट ये ओवरऑल जो प्रोडक्ट है ये आपका इरेशनल बनेगा, ठीक है। अब इसके अलावा एक और चीज आती है, देखो कभी अगर हम दो इरेशनल नंबर्स को ऐड या मल्टीप्लाई करते हैं तो उस केस में क्या है, उस केस में जरूरी नहीं होता कि वो आपका इरेशनल ही होगा। जैसे मान लो root three into root three, दोनों इरेशनल है, इनका प्रोडक्ट क्या होगा, इनका प्रोडक्ट होगा थ्री, जो कि रैशनल नंबर भी हो सकता है। अगर मान लो root three into root two मैं करूंगा तो ये क्या आएगा, ये रूट सिक्स, ये आपका इरेशनल भी है।
ठीक है। तो अगर कभी बाय चांस पेपर में उन्होंने अगर एनसीईआरटी नाइन्थ क्लास चैप्टर 1 से क्वेश्चन उठाया तो आपको इस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम कर सकते हैं। आ, जो आपका लिखा हुआ है होल नंबर, Fraction, Decimals, तो ये आपका क्वेश्चंस बन सकते हैं। दो प्रॉपर्टीज हैं अभी जो डिस्कस करी हैं। पहली क्या है, रूट के अंदर अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो वो पूरा मल्टीप्लाई होता है, जैसे कि रूट थ्री इंटू रूट टू को देखा, और वैसे ही root a upon root b को हम कैसे लिख सकते हैं, रूट ए अपॉन बी की फॉर्म में। यहां तक क्लियर है? अभी तक इंटरेस्टिंग आपको पता नहीं कम लग रहा होगा क्योंकि इसमें थोड़ा सा पार्ट थ्योरेटिकल ज्यादा है, समझाने का ज्यादा है। अभी जैसे ही हम लोग चीजों को आगे करेंगे आप लोगों को बहुत ही ज्यादा मजा आएगा। आज का जो लास्ट टॉपिक होगा जिसमें हम लोग यूनिट डिजिट से चीजें करना सीखेंगे वो आप लोगों को खुद पता चलेगा। अब इसके अलावा एक और कंसेप्ट आता है रैशनलाइजिंग करने का। रैशनलाइज करने का डिनोमिनेटर क्या है? देखो डिनोमिनेटर में कहते हैं कि रूट में कैसे चेंज करेंगे। अब जैसे मान लो आपको गिवन है वन बाय रूट थ्री, आप लोगों ने अगर बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका मैथ वीक होता है, जिनको नहीं पता, तो हमें हर एक को साथ लेके चलना है। इसको अगर कोई पूछेगा रैशनलाइज करने के लिए किस तरीके से करते हैं, हम रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं और रूट थ्री से डिवाइड कर देते हैं। फाइनल जो वैल्यू आती है वो क्या होती है, अब वन इंटू रूट थ्री क्या होता है, रूट थ्री, और root three into root three क्या होता है, ये होता है थ्री। अब आप पूछोगे ये क्यों किया, देखो वन अपॉन रूट थ्री था और root three upon root three क्या होता है, ये वन ही होता है। आप वन से मल्टीप्लाई कर सकते हो किसी भी टर्म को, तो आपका रैशनलाइज होके ये जो वैल्यू आती है ये आपकी होती है रूट थ्री अपॉन थ्री। अब वैसे ही ये एक जो चीज है इसको एज अ शॉर्ट कट भी याद रख लेना, इसको ट्रिक भी याद रख लेना। अगर कोई पूछे one by two plus root three आपको गिवन है, इसको रैशनलाइज करके क्या होगा, देखो हमेशा याद रखना इस चीज को, इसको रैशनलाइज करके क्या होता है, वैल्यू यही रहती है, बीच का साइन चेंज हो जाता है, यानी कि टू माइनस रूट थ्री। ये आपको टिप्स पे होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि इसको रैशनलाइज करके हमारा सीधा टू माइनस रूट थ्री जो है ये बनता है। बनता कैसे, एक बार करके देख लेते हैं। One upon two plus root three, इसको रैशनलाइज करना है, क्या करेंगे, साइन चेंज करके हम लोग क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई। ठीक है, अब यहां पे क्या होता है, अब यहां पे ध्यान से समझना। अब ये क्या है, टू, इसको हम लोगों ने बचपन में पढ़ा था a plus b into a minus b. ये क्या वैल्यू होती है, कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा एक बार। ये वैल्यू होती है a square minus b square की। और सेम आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ए और ये क्या है आपका बी। अब इसकी वैल्यू क्या होगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी आपकी ऊपर जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे सेम आएगा अपॉन टू का स्क्वायर माइनस रूट थ्री का स्क्वायर। और मैंने आपको बताया रूट का स्क्वायर जब होता है वो कैंसिल आउट हो जाता है। टू का स्क्वायर क्या होता है, टू का स्क्वायर होता है फोर माइनस थ्री, ये आपका आ जाएगा वन, और ऊपर जो है वही आपका रहेगा। क्लियर है यहां तक? अब कुछ लॉज ऑफ एक्सपोनेंट आते हैं जो कि आपको पता होना चाहिए। पहला पॉइंट, अगर किसी वैल्यू की पावर की पावर दी है तो तब क्या होता है, वो मल्टीप्लाई हो जाती है। जैसे कि मान लीजिए थ्री की पावर की पावर फाइव अगर गिवन है तो ये क्या होगा, ये होगा थ्री की पावर ट्वेंटी।
अगर when power, when bases are same powers are added, ये जो है कंसेप्ट। अब यहाँ पे क्या है, जैसे मान लीजिए फोर की पावर सिक्स है, अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करता हूँ फोर की पावर फाइव से, तो ये क्या बनेगी, ये बनेगी फोर की पावर इलेवन। क्लियर है? यहाँ पे ये दूसरा लॉ है। तीसरा लॉ आता है हमारा बेसिक, फोर की पावर मान लीजिए सिक्स है, वापस से अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ फोर की पावर फाइव, तो यहाँ क्या होता है, यहाँ पे माइनस हो जाता है, यानी कि फोर की पावर वन। और ये बेसिक एग्जाम्पल्स हैं। इसके अलावा लास्ट आप जैसे ये चीज हम लोगों ने एक और पढ़ी थी, मान लीजिए टू की पावर थ्री है इंटू फाइव की पावर थ्री करना होगा, तो ये क्या होगा, इसमें इन दोनों का जो प्रोडक्ट होगा उसकी पावर थ्री हो जाएगी। और सेम केस आता है अगर टू की पावर थ्री है डिवाइडेड बाय फाइव की पावर थ्री है, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टू पॉइंट फाइव की पावर थ्री। जैसे कि हमने रूट के केस में पढ़ा था सेम वैसा ही कंसेप्ट यहाँ पे एक लगेगा। बेसिक लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स हैं जिसको एक बार ही आप लोगों को याद रखने हैं। बहुत अगर आपको अभी तक ये चीजें याद हैं तो बहुत अच्छी बात है, इस चैप्टर में आप लोगों की बहुत हेल्प हो जाएगी। अगर नहीं याद है तो इसको आप लोग प्लीज एक बार नोट डाउन करके अगले लेक्चर से पहले ध्यान में रिवाइज करके आना। तो ये तो था एक थ्योरेटिकल पार्ट, ठीक है। थ्योरेटिकल पार्ट पढ़ लिया, बहुत अच्छी बात है। एक बार ओवरव्यू मैं आपको यहाँ पे दे देता हूँ, फिर हम लोग इस पे चलेंगे हमारे दूसरे टॉपिक पे, ठीक है। यहाँ पे यहाँ तक ये चीजें क्लियर हैं। जिसको भी कोई डाउट है तो आप लोग इसको कमेंट बॉक्स में लिख के बता देना, अगले क्लास क्लास से पहले मैं आपको ये सब हल करवा दूंगा। अभी तक जो हम लोगों ने चीजें पढ़ी हैं वो क्या क्या पढ़ी हैं। सबसे पहली चीज हम लोगों ने क्या पढ़ी थी, हम लोगों ने पढ़ा था होल नंबर्स के बारे में। होल नंबर्स क्या होते हैं? होल नंबर होते हैं zero one two three four five six seven, ठीक है। उसके बाद दूसरी चीज हम लोगों ने क्या पढ़ी, दूसरी चीज हम लोगों ने पढ़ी नेचुरल नंबर जो वन से शुरू होते हैं। इंटीजर्स को हम लोगों ने एक बार देखा जो पॉजिटिव नेगेटिव दोनों तरीके से होते हैं, इसमें होल नंबर नेचुरल नंबर दोनों आ जाते हैं। रैशनल्स के बारे में बात करी, रैशनल नंबर होते हैं जो पी बाई क्यू की फॉर्म में होते हैं, लेकिन आपका क्यू जो है वो जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे ये चीज पढ़ी, इरेशनल नंबर पढ़े। सबसे इंपॉर्टेंट याद रखना, पाई जो है वो इरेशनल नंबर है। पेपर में डायरेक्ट क्वेश्चन ही यहाँ से फ्रेम होता है। इसके अलावा हम लोगों ने क्या पढ़ा, डेसिमल एक्सपेंशन पढ़ा। डेसिमल एक्सपेंशन किस तरीके से होता है, एक्सपेंशन एक आता है हमारा टर्मिनेटिंग। टर्मिनेटिंग कौन सा है, जिसका रिमाइंडर जीरो बन जाता है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे जो पूरा खत्म हो जाता है, ठीक है। इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा नॉन टर्मिनेटिंग जो चलते रहता है, और एक पढ़ा रेकरिंग यानी कि जो रिपीट होना शुरू हो जाता है, ठीक है। यहां तक दो चीजें हम लोगों ने डिस्कस करी। इसके बाद हम लोगों ने ऑपरेशंस पढ़े। ऑपरेशन में हम लोगों ने ये देखा कि जो भी कभी रियल नंबर्स होते हैं, ऐड के केस में हम उसको ऐड नहीं कर पाते अगर वो अलग अलग होंगे। जैसे मान लीजिए थ्री रूट फाइव है, इसको हम लोग ऐड नहीं कर सकते जब तक आपके ये जो अंडर रूट में है ये सेम ना हो, ठीक है। और वैसे ही हम लोगों ने देखा four under root two plus three under root two, इसको हम लोग ऐड कर सकते हैं, सेवन अंडर रूट टू यहाँ पे आ जाएगा। लेकिन इसको हम ऐड नहीं कर सकते। अगर सेम यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन होता तब हम इसको मल्टीप्लाई कर सकते थे, थ्री टू ज़ा सिक्स। और हम लोगों ने पढ़ा जब under root A into under root B क्या हो जाता है, अंडर रूट ए बी, यानी कि ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा अंडर रूट टेन। हम लोगों ने एक ही चीज को डिस्कस किया। इसके अलावा हम लोगों ने डिवाइड में देखा, बेसिक दो प्रॉपर्टीज को डिस्कस करी, ठीक है। साथ में हम लोगों ने देखा कि कभी भी अगर रैशनल और इरेशनल का सम करेंगे तो उसका हमेशा रिजल्ट क्या आएगा, इरेशनल नंबर। ये उस केस में है अगर आपको कभी स्टेटमेंट की फॉर्म में घुमाने के लिए क्या होता है, हम लोगों का मैथ वैसे प्रैक्टिस के ऊपर है, सॉल्व करने के ऊपर है। आपको पता होगा कि ये फोर प्लस रूट थ्री आएगा, लेकिन कभी अगर मान लीजिए इस तरीके से क्वेश्चन दिया होगा, ऑप्शन में आपको दे दिया जाएगा whole number, natural number, rational number, irrational number, तो तब आप लोगों को चीज क्लियर होनी चाहिए। प्रोडक्ट की अगर बात की जाए, रैशनल और इरेशनल का हमेशा क्या होगा, इरेशनल होगा। वहीं अगर बात की जाए दो इरेशनल नंबर्स का प्रोडक्ट जो है वो वेरी कर सकता है, वो रैशनल भी हो सकता है और इरेशनल भी हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा हम लोगों ने थोड़ा सा यहाँ पे और रैशनलाइजिंग का कंसेप्ट एक समझा, ठीक है। अब इसको अगर मैं बात करूं यहाँ पे, इसको भी याद रखना, रैशनलाइज करते कैसे हैं आप लोगों को पता है। लॉज ऑफ एक्सपोनेंट हम लोगों ने यहाँ पे देखा है। अगर किसी एक वैल्यू की मान लीजिए सिक्स की पावर फोर की पावर फाइव दी है तो ये क्या हो जाएगा, सिक्स की पावर ट्वेंटी। अगर आपको फाइव की पावर फोर इंटू फाइव की पावर फाइव दी है तो ये क्या हो जाएगा, ये ऐड हो जाएंगे और ये हो जाएगा नाइन। अगर आपको यहाँ पे गिवन है फोर की पावर फाइव डिवाइडेड बाय फाइव की पावर फाइव, हाँ अब यहाँ पे देखो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका फाइव की पावर फोर माइनस फाइव, ये हो जाएगा फाइव की पावर माइनस वन। और माइनस वन क्या होता है, ये रेसिप्रोकल होता है, ये हम इसको ऐसे लिखते हैं, ठीक है, अपॉन में आ जाएगा। इसके अलावा बेसिक कंसेप्ट देखे यहां तक, आई होप आपको सभी चीजें क्लियर हुई होंगी, ठीक है। अब हम बात करेंगे यूनिट डिजिट कंसेप्ट के ऊपर। अभी आपको डिविजिबिलिटी रूल्स वगैरह वो अगले लेक्चर में पढ़ाऊंगा। अब हम थोड़ी सी और बात करते हैं, एक कंसेप्ट क्लियर। अब हम बात करेंगे थोड़ा सा और डिटेल में यूनिट डिजिट के बारे में। देखो यूनिट डिजिट क्या होती है। अब जो टॉपिक है ना काफी इंटरेस्टिंग है और इस पे बहुत बार क्वेश्चंस बनते हैं पेपर में। यूनिट डिजिट क्या होती है, मान लीजिए आपको एक नंबर गिवन है वन थ्री फाइव सिक्स सेवन, इसकी यूनिट डिजिट क्या है, इसकी यूनिट डिजिट है आपकी सेवन, ठीक है, यहां तक क्लियर है बेसिक। ये तो मान लीजिए क्लास फर्स्ट में या फिर सेकंड में सिखाते हैं यूनिट डिजिट क्या होती है, लेकिन एग्जामिनर थोड़ा सा चालाक है। अगर मान लो आपको पेपर में क्वेश्चन देता है कि 54 फोर इंटू थर्टी सेवन, इसकी यूनिट डिजिट निकालो। अब आप लोग क्या करोगे, आप लोग यहाँ पे बैठोगे, पेपर में कैलकुलेटर निकालोगे या फिर अपने हाथों से अगर मल्टीप्लाई करना शुरू करोगे तब भी आप इसको निकाल लोगे। हाँ वन नाइन नाइन एट निकाला, ऑप्शन में दिखेगा, आप लिख दोगे यूनिट डिजिट क्या है 8। ठीक है, अच्छा चल रहा है सब कुछ। मान लो पेपर में आपको क्वेश्चन दिखता है 245 into three forty three into seven eighty eight into eight ninety two, इसकी यूनिट डिजिट निकालो। तब आप क्या करोगे? तब आप लोग पेपर में अगर कैलकुलेशन करने बैठोगे मिनिमम 20 से 25 मिनट, उसके बाद भी आंसर आएगा कंफर्म नहीं है। अब यहाँ पे ये कंसेप्ट है कि इसको निकालते कैसे हैं, यूनिट डिजिट किसी भी एक क्वेश्चन में निकालते कैसे हैं। देखो सबसे पहली चीज क्या है, जो हमें चीजें गिवन है हम उस पर काम करते हैं। सबसे पहली चीज क्या गिवन है, इनकी यूनिट डिजिट क्या है। हर एक कंपोनेंट की यूनिट डिजिट को ध्यान से देख लीजिएगा। क्या है, five into three into eight into two. ठीक है, यहां तक क्लियर है। अब मैं इसको करूंगा five into three fifteen, eight into two sixteen. अब यहां पे आप लोग इसको निकालने बैठोगे नहीं, हम लोग क्या देखेंगे, इसकी यूनिट डिजिट क्या है, इसकी यूनिट डिजिट क्या है 5, और इसकी क्या है 6, और ये क्या आ जाता है 30। आंसर आ जाएगा यूनिट डिजिट आपकी क्या होगी 0। क्लियर है यहां तक? चलो अभी तक बहुत अच्छा चल रहा है, एक कंसेप्ट सीख लिया, ये तो वैसे निकाल लोगे, ये मैंने बता दिया। चलो और थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड करते हैं। मान लो आपको एक पेपर में क्वेश्चन गिवन है 783 की वैल्यू है रेस टू पावर 95, एग्जामिनर पूछता है इसकी यूनिट डिजिट निकालो। अब आप लोग इसको क्या करोगे? ये क्वेश्चंस पेपर में बनते हैं, यूनिट डिजिट के ऊपर क्वेश्चन पेपर में आते हैं। अब यहां पे क्या करना है, अब यहां पे सवाल बनता है अब क्या करें। ठीक है, अब देखो सबसे पहली चीज क्या है, अब आपको यहां पे मैं एक कंसेप्ट सिखाऊंगा, उसके उससे पहले मैं आपको यहां पे आपको ये एक चार्ट देखने को मिल रहा होगा। ठीक है, अब यहां पे देखो 2 की पावर 1 क्या होता है, 2 की पावर 1 2, 2 की पावर 2 4, 2 की पावर 3 8, 2 की पावर 4 16, 2 की पावर 5 32। अब देखो यहां से ये 2 रिपीट कहां पे हुआ, यहां पे जाके। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, 2 की पावर 6 क्या होती है 64, 7 128 256 512, और वापस से 2 कब रिपीट हुआ आप लोग यहां देख सकते हैं। देखो कितने वैल्यूज के बाद ये आपका रिपीट हो रहा है, चार चार टर्म्स के बाद 1 2 3 4 रिपीट, 1 2 3 4 फिर रिपीट। 3 पे आते हैं, 3 की पावर 1 3 9 27 81, वापस से देखो क्या आई है यूनिट वैल्यू 3, रिपीट हुई, वापस से चलाओ 9 की वैल्यू पे आओ, देखो क्या हुई, रिपीट हुई। अब यहाँ पे एक चीज समझना, अगर आपको यूनिवर्सल साइक्लिसिटी का अगर पता है तो आप लोगों को बहुत आसानी होगी पेपर में उस लेवल के क्वेश्चंस को करने की। अब देखो यूनिफॉर्म साइक्लिसिटी क्या होती है। अब देखो 5 की अगर मैं बात करूं, 5 की आपको पता है 5 ही चलती है हर बार, फाइव की पावर वन फाइव होती है, फाइव की पावर टू फाइव होती है, फाइव की पावर थ्री फाइव होती है। वैसे अगर सिक्स की बात करूं वो सिक्स चलती है हर बार, ठीक है। लेकिन ये यूनिफॉर्म साइक्लिसिटी आपको बस ये याद रखना है, आपका ये क्वेश्चन निकल जाएगा। अब वापस आते हैं उस क्वेश्चन पे, ठीक है। आ जाओ इस क्वेश्चन के ऊपर वापस से। क्या था क्वेश्चन? 783 की पावर 95 की हमें वैल्यू निकालनी है। आपको क्या करना है, देखो सबसे पहली चीज यूनिट डिजिट पे काम कर रहे हैं हम लोग, यूनिट डिजिट देखनी है क्या है, थ्री। थ्री की पावर क्या हो गई 95। अब इसको आगे क्या करेंगे, अब यहां पे चीज को समझना। देखो 95 को हमें क्या करना है, 4 से डिवाइड, ठीक है। फोर टू ज़ा एट, ठीक है, वन फाइव, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, रिमाइंडर क्या आया हमारे पास थ्री, क्लियर है। अब ये वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी थ्री की पावर थ्री, निकाल लो ट्वेंटी सेवन, यूनिट डिजिट आपकी सेवन। ये कंसेप्ट ट्रिक जो भी है याद रखना, पेपर में पूछी जाती है, ठीक है। अब मैं आपको एक और क्वेश्चन यहाँ पे करवाता हूं, आप लोग खुद ट्राई कर लेना, फोन पे या कहीं पे भी आप लोग इसको सॉल्व करके देख लेना, ये गलत नहीं होगा। मान लो 74 की पावर 87 आपको गिवन है, आपको पूछा है इसकी यूनिट डिजिट क्या होगी। अब सबसे पहला कंसेप्ट क्या है, 87 को डिवाइड करेंगे 4 के साथ। अब ये चीजें आपको बेसिक वापस से पता नहीं चाहिए, जैसे 88 जाता है, 87 है, तीन रिमाइंडर होगा, ये प्रैक्टिस से चीजें आएंगी, फिलहाल करके देख लेते हैं। टू ज़ा एट सेवन, वन ज़ा फोर थ्री, यूनिट डिजिट क्या है फोर की पावर थ्री, फोर वन ज़ा फोर, फोर की पावर टू सिक्सटीन, सिक्सटी फोर, यानी कि फोर इसका आ गया आंसर यूनिट डिजिट की फॉर्म में। क्लियर है यहां तक? अब अभी तक जो हम लोगों ने कंसेप्ट पढ़ा है इसको नोट कर लेना, ठीक है। अभी तक जो हम लोगों ने चीजें पढ़ी है इसको नोट कर लेना। अब जैसे मान लो x की पावर y है, इस केस में क्या होता है, सबसे पहले हम लोगों को क्या करना होता है, डिवाइड y बाय फोर, और जो भी रिमाइंडर आता है उसको हम लोग क्या कर देंगे, x की, मान लीजिए अगर रिमाइंडर आ रहा था तो उसको हम लोग क्या कर देंगे इस तरीके से। अब आपके दिमाग में एक चीज आ रही होगी या किसी के दिमाग में आ रही होगी कि सर अगर मान लो सेवन की पावर हमें गिवन है सिक्सटीन, इस केस में क्या होगा। अब फोर से डिवाइड किया, ठीक है, फोर से डिवाइड किया, रिमाइंडर क्या आया, रिमाइंडर तो जीरो आएगा, तो क्या सेवन की पावर जीरो करके वन लिख के रिमाइंडर कर देंगे? नहीं। अब यहां पे इस चीज को समझना थोड़ा सा ध्यान से। इस केस में क्या होगा, इस केस में जब कभी भी आपको ये वैल्यू अगर गिवन है जो कि फोर से डिवाइड हो रही है बिल्कुल सीधा डायरेक्ट, उस केस में क्या करना होता है, उस केस में हम लोग रिमाइंडर को ले लेते हैं फोर। यही है यूनिवर्सल साइक्लिसिटी, जो आप में से बहुत रेयर बच्चों को या तो पता होगी, अगर पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता तो अब आपको पता चल जाएगी। अब आप किसी भी नंबर के यूनिट डिजिट फाइंड कर सकते हो किसी भी तरीके से। अब यहाँ पे क्या होगा, आप लोग इसको लिखेंगे सेवन की पावर फोर। अब seven into seven into seven into seven, ठीक है, मान लो सेवन इस तरीके से आपको गिनना है। अब क्या इसको हम लोग पूरा सॉल्व करेंगे? नहीं, seven into seven forty nine, unit digit देखो सिर्फ, नाइन इंटू नाइन क्या होता है एट्टी वन, यूनिट डिजिट। वैसे मेरे इस गेस से भी आंसर आ गया था, लेकिन फिलहाल ये चीज समझो। अब पेपर में क्वेश्चन कैसे आता है मैं अब आपको ये बताता हूँ। पेपर में आपको क्वेश्चन दिया होता है find the unit digit of 364 की पावर 102 प्लस 264 की पावर 103। अब बच्चा पेपर में बैठता है और बच्चा पेपर में सोचता है कि यार ये कैसे करेंगे, अब ये करेंगे तो करें क्या। सेम कंसेप्ट जो सीखा है, वीडियो को पॉज करो, एक बार इसको अप्लाई करने की कोशिश करो, फिर हम इस पर आगे चलेंगे। अब देखो होता क्या है, सबसे पहले 4 की पावर 102 प्लस 4 की पावर 103। अब देखो यही चीज 104 से ज्यादा है, 25 4 जा 100, तो यानी कि दो रिमाइंडर बचेगा। अब ये चीजें आपको सीखनी पड़ेंगी। देखो अगर आप लोग चाहते हैं कंपटीशन में बच्चों को बीट करना, मैं ये जो कंसेप्ट दे रहा हूँ ये सब बच्चे लेके जा रहे हैं, उनसे कैसे अच्छा करना है वो आप लोगों के ऊपर। अब 4 की पावर 2 प्लस 4 की पावर 3 यहाँ पे आ गया, 4 की पावर 2 16 प्लस 4 की पावर 3 64, यूनिट डिजिट को ही लेंगे 6 प्लस 4 0, लास्ट में आपकी यूनिट डिजिट आज जो है वो आ गई। यहां तक ये कंसेप्ट क्लियर है। अब मान लो पेपर में एग्जामिनर और डराना ही चाहता है आप लोगों को, आपको क्वेश्चन दे देगा nine three into six three five five raise to power one three one seven. मान लो ये आपको क्वेश्चन दिया, आप लोग पेपर में देखोगे यार यूनिट डिजिट पूछी है, इसको निकालें कैसे, ये तो हो ही नहीं सकता, इतनी कैलकुलेशन कोई करेगा तो करेगा कैसे। करने का तरीका सेम है, यूनिट डिजिट क्या है 4 raise to power one seven nine three into unit digit five three one seven. अब ये डिविजिबिलिटी रूल पे आपको अगर आप लोगों ने पढ़ा है तो आपको क्लियर होना चाहिए ये चीज। अब कई बच्चे क्या करेंगे, कई बच्चे क्या करेंगे 173 डिवाइडेड बाय 4 करेंगे, उतना ही टाइम वेस्ट आप यहाँ पे कर चुका होगे। अब देखो होता क्या है, बेसिक रूल है, बेसिक रूल है यूनिट डिजिट अगर 4 से डिविजिबिलिटी कैसे निकालने का, लास्ट के दो डिजिट देखो, 93 आता है 4 के लेवल में, नहीं आता, 92 आता है, बिल्कुल आता है, यानी कि एक रिमाइंडर बचेगा। ये चीज अब आप में चीजें सीखनी पड़ेंगी, ठीक है। फिर आप इसको सॉल्व करके देख लेना, आंसर वही आएगा। अब 17 है, 16 आता है, एक रिमाइंडर बचा, क्लियर है यहाँ पे। अब 4 की पावर 1 4, 5 की पावर 1 5, इसका आ गया 0। यूनिट डिजिट क्या होगी इस पूरे क्वेश्चन की? एग्जामिनर कभी ये नहीं पूछेगा कि भैया पूरा सॉल्व करो, वो हमेशा यूनिट डिजिट ही पूछता है। तो आप लोगों को यहां से चीजें क्लियर होगी। एक और क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे देता हूं, eight seven five two into six three nine nine into five four three two one into seven zero five nine, इसकी यूनिट डिजिट फाइंड करो। बेसिक है, ठीक है। 2919 क्या हुआ, नाइन नाइन जाए एट्टी वन, वन और टू मल्टीप्लाई कर दो, क्या आ जाएगा, टू आ जाएगी। यूनिट डिजिट क्या आ गई आपकी, टू। ये जो आज कंसेप्ट हम लोग सीख रहे हैं ना, इस पे क्वेश्चंस बनते हैं और रोज हम लोग कोशिश करेंगे चार से पांच लेक्चर्स में मैं आपको ये सारा कवर करवा दूं, डिविजिबिलिटी रूल्स कैसे सॉल्व करना वो सब। लेकिन एक क्वेश्चन यहाँ पे अभी और भी बनता है। अगर मान लो आपको पेपर में क्वेश्चन दिया है थर्टी थ्री की पावर थर्टी थ्री की निकालो, ये तो हम लोगों ने सीख लिया। मान लो आपको एक और गिवन है थर्टी थ्री की पावर थर्टी थ्री की पावर थर्टी थ्री का निकालो, यूनिट डिजिट कैसे निकालेंगे। अब इस केस में क्या करना होता है, सबसे पहली चीज करना हम लोगों को वही सेम पैटर्न से है। थर्टी थ्री को अगर मैं बात करूं, डिवाइड करूं फोर के साथ, रिमाइंडर क्या आएगा, एटी थर्टी टू जाता है, रिमाइंडर क्या बचा हमारे पास, ठीक है। आ, यहाँ पे थर्टी थ्री को अगर डिवाइड किया जाए क्या आएगा रिमाइंडर आ, हमारे पास थर्टी थ्री की बात की जा रही है, थर्टी थ्री का रिमाइंडर बचता है वन, सेम थर्टी थ्री की पावर थर्टी थ्री की पावर थर्टी थ्री, ठीक। अब यहाँ पे आप लोगों को बता दूं, यहाँ पे एक छो, छोटी सी गलती हो गई इसमें, यहाँ पे सोल्यूशन के टाइम पे शायद से यहाँ पे गड़बड़ हुई है, तो इसको आप लोग करेक्ट कर लेना यहाँ पे अपने Notes में, ठीक है। यहाँ पे थोड़ी सी गड़बड़ हुई है इस क्वेश्चन में, यहाँ सॉल्व करते समय एक गड़बड़ हो गई थी, इसको थर्टी थ्री को डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर थ्री लिख दिया, तो इस पर एक गड़बड़ हुई है, इसको इस तरीके से मत जाना। आप लोगों को मैं यहाँ पे बताता हूँ, देखो करना क्या है, सेम रिमाइंडर क्या बचता है वन, ठीक है, थ्री की पावर थर्टी थ्री की पावर रिमाइंडर वन बचा यहाँ पे। अब आगे क्या करना है हमें, आगे हम लोग अगर बात करें यहाँ पे वापस से यूनिट डिजिट की, तो इस थर्टी थ्री की वैल्यू अगर निकालनी होगी क्या होगा, इसको वापस अगर मैं करता हूँ तो इसकी वैल्यू भी क्या आती है वन, तो थ्री की पावर वन की पावर वन अगर इसको हम लोग करके करते हैं तो वन की पावर वन वन, तो इसको हम लोग आगे सॉल्व कर सकते हैं। ये आपका बेसिक इसी तरीके से अप्रोच हमारी सेम रहेगी सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो अभी के लिए आज इस लेक्चर में इतने रखेंगे, ज्यादा लंबा लेक्चर हो गया है। तो ये एक कंसेप्ट हम लोगों ने सीखा है, पेपर में यूनिट डिजिट का पूछा जाता है, टेंथ डिजिट का बहुत रेयर पूछा जाता है, लेकिन फिर भी मैं इसको आपको एक ओवरव्यू दे दूंगा। टेंथ डिजिट पेपर में बहुत कम पूछा जाता है, यूनिट डिजिट आपका पूछा जाता है बहुत बार कि इसकी यूनिट डिजिट फाइंड करो, इस तरीके से क्वेश्चन दे देंगे या फिर आपको इस तरीके से क्वेश्चन दे देंगे। तो ये आपका सब जो है ये रिलेशनशिप बिटवीन नंबर्स में ही आपका आता है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही रखते हैं। I hope आज के लेक्चर से आप लोगों को एक ओवरव्यू तो मिल ही गया होगा कि क्या चीज़ हम लोग करने जा रहे हैं। इसको मैं हर एक चीज़ को करवा के आप लोगों को बता दूंगा, डिविजिबिलिटी रूल्स, रिमाइंडर थ्योरम, इसके अलावा अगर हम जो बात करें तो H C F, L C M, सारी चीज़ें हम लोग इसी टॉपिक में करेंगे और इस टॉपिक को खत्म करने के बाद हम लोग फिर जाएंगे रीजनिंग का एक टॉपिक करने। तो ये सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स में अब आपकी क्लासें चलती रहेंगी। मेरे एंड से कोशिश रहेगी कि रोज़ क्लास मिले। करंट अफेयर्स जो दिसंबर के बच्चे कह रहे हैं वो भी आप लोगों को अब हमारी ऐप पे और यूट्यूब पे मिलना शुरू हो जाएंगे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत, have a nice day, bye bye, take care, all the best. मिलते हैं कल नए लेक्चर के साथ। टाइम पे रहना। देखो जिन बच्चों ने तैयारी करनी है, जिन बच्चों ने मेहनत करनी है, आप लोगों का ट्रिपल एस पे स्वागत है। हमारे एंड से आप लोगों की क्लासेस चलती रहेगी।
जिनको नहीं पढ़ना है आप लोग बेशक ना पढ़ें, आप लोग कुछ और कर सकते हैं लाइफ में, बहुत सारे अपॉर्चुनिटी सबके सामने है, लेकिन जिनको पढ़ना है उनको डिस्ट्रैक्ट मत करिएगा। तो चलो मिलते हैं जल्दी। और अगर आप लोगों को एक कंपाइल्ड वे में चाहिए, इनके टॉपिक टेस्ट चाहिए, तो आप हमारी ऐप से इस पूरे कोर्स को डाउनलोड कर सकते हैं। इस पूरे कोर्स की फीस है सिर्फ पाँच सौ रुपये, जो कि एक बिल्कुल नॉमिनल सी फीस हम लोगों ने रखी है, जिसमें Video Lectures, notes, PDF, Mock Test, हर एक चीज़ आपको मिल जाएगी। Okay guys, bye bye, take care, all the best, have a nice day.